नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि Indian Navy को लंबे समय से नए लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर की ज़रूरत है और अब चूंकि दोस्तों लीज का ऑप्शन दिया जा रहा है तो ऐसे में navy light utility helicopter lease पे भी ले सकती है। आज इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों, मैरीटाइम सर्विलियंस ड्रोन के बाद अब Naval Utility Helicopter भी लीज पे लेने के बारे में सोचा जा रहा है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि India के अंदर Naval Utility Helicopter नहीं बनेगा, बल्कि स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप मॉडल के तहत जब तक वह बनता है तो उतने समय के लिए लीज पर इसे लिया जा सकता है। और सूत्रों की माने तो नेवी अभी फॉरेन वेंडर के साथ संपर्क में है और तलाश रही है कि क्या उसे ऐसे ट्रांसपोर्ट सप्लाई के लिए हेलीकॉप्टर मिल सकते हैं जो न केवल पर्सनल को दो शिप्स के बीच में सप्लाई कर सके बल्कि सर्विलियंस का रोल भी निभा सकें। तो ऐसे में दोस्तों शॉर्ट टर्म में उनको लीज पे लेने के लिए भी अवेलेबिलिटी है, इसके बारे में भी देखा जा रहा है। और अभी नेवी ऐसे 12 से 18 हेलीकॉप्टर को लीज पर लेने के बारे में सोच रही है। चूंकि दोस्तों इनकी मेंटेनेंस वेंडर के द्वारा ही की जाएगी, लेकिन इसको ऑपरेट करने के लिए एक सर्विस क्रू होगा और इसके अलावा इसके लिए अभी एक फॉर्मल टेंडर जारी करना बाकी है और नेवी इसे चार साल के लिए लीज पर लेना चाहती है। और दोस्तों अभी की बात करें तो नेवी अपने पुराने चेतक चॉपर के ऊपर ही इन्हीं रोल के लिए निर्भर है, यानी उन्हीं का इस्तेमाल कर रही है। जहां तक बात है हमारे लोकल बने एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर की, तो ये स्मॉलर वेसल्स के ऊपर से ऑपरेट करने बड़े मुश्किल है क्योंकि इनका साइज बड़ा है और अभी जो front line warship Indian navy के अंदर शामिल किए जा रहे हैं उनसे भी इन्हें ऑपरेट करना मुश्किल है। और सूत्र ये भी बता रहे हैं कि नेवी अगर एक बार इन चॉपर को लीज के ऊपर ले लेगी तो उसके बाद उन्हें लाइट वेपन के साथ में भी इंटीग्रेट कर दिया जाएगा उनकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से। और अभी अगर उनकी रिक्वायरमेंट देखी जाए तो इसे ज़्यादातर लाइट मशीन गन से ही इंटीग्रेट करने की संभावना है। हालांकि दोस्तों नेवी इक्कीस हजार करोड़ रुपए के मेक इन India contract के तहत Naval Utility Helicopter के लिए आगे बढ़ रही थी, लेकिन ये डिले हो गया क्योंकि दोस्तों इसके अंदर public sector Hindustan Aeronautics Limited की भी एंट्री हो गई। और दोस्तों नेवी का मानना है कि एक उन्हें दूसरा ऑप्शन भी मिलना चाहिए, स्पेशली प्राइवेट सेक्टर के अंदर। अभी तक केवल वे एचएएल पर ही निर्भर हैं और इसके अलावा एचएएल उन्हें एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर का नेवल वर्जन देना चाहता है। और ऐसा नहीं है कि नेवी एएलएच यानी एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल नहीं कर रही, लेकिन उसे 111 हेलीकॉप्टर चाहिए जो उसके शिप के ऊपर भी डिप्लॉय हो सके और कई तरह के रोल निभा सके, जैसे सर्विलियंस, फेयरिंग सप्लाई, और जो जल्द से जल्द डिप्लॉय होता हो उसे वापस लाया जा सके और ऑनबोर्ड हैंगर के ऊपर ही सभी वेसल्स के डिप्लॉय हो सके। और इसके लिए नेवी ने प्रक्रिया शुरू कर दी है। अभी दोस्तों चार इंडियन कंपनी सिलेक्ट की गई हैं जिन्हें किसी फॉरेन वेंडर के साथ में पार्टनर के रूप में काम करना होगा और उन्हें टेक्नोलॉजी भी वो ओईएम प्रोवाइड करेगा और उसके बाद में उन हेलीकॉप्टर को डोमेस्टिकली ही बनाया जाएगा। तो ऐसे में दोस्तों ये लीज का ऑप्शन बहुत ही अच्छा है, इससे हमारा किसी भी तरह का जो गैप होता है वो दूर हो जाता है और साथ ही हम अपने काम के ऊपर भी फोकस कर पाते हैं। धन्यवाद, जय हिंद।